हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं पूनम स्वागत करती हूं आपका let's vlog with Poonam में। आज मैं शेयर कर रही हूं आप सबके साथ सूजी का हलवा। इसे हम यहां पर सूजी को दूध में भिगोकर बनाएंगे। तो चलिए कैसे बनाते हैं देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बताती हूँ सूजी कैसी लेनी है, कितनी लेनी, कैसे। यहाँ पर हमने एक कटोरी भर करके सूजी ली, बारीक वाली सूजी लेनी है और यहाँ पर दूध लिया है एक गिलास। अब दूध हमने इतना लिया है, ये पूरा दूध नहीं डालेंगे हम। यहाँ पर बताती हूँ मैं आपको थोड़ा थोड़ा करके ही दूध डालना है और कितना डालना है। सबसे पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा दूध डालेंगे, उसको मिक्स कर देंगे सूजी के साथ और थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। यहाँ पर एक बार में ज़्यादा दूध नहीं डालना है। और देखिए सिर्फ हमें यहाँ पर सूजी को अच्छे से यहाँ पर भिगो देना है दूध में। दूध हमने यहाँ पर नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है और बस दो चम्मच और ऊपर से दूध डालना है। देखिए इस तरह से दिखाई दे रहा है ना, थोड़ा सा दूध ऊपर सूजी के, इतना ही डालना है और इसे हम 10 मिनट के लिए भिगो कर रख देते हैं। तब तक हम बाकी की तैयारियाँ कर लेते हैं। अब हम लेंगे एक कटोरी भर करके चीनी। जिस कटोरी से हमने सूजी ली थी उसी कटोरी से भरकर हम यहाँ पर लेंगे चीनी। उसको हम एक पतीले में डाल देते हैं। अब यहाँ पर तीन कटोरी उसी कटोरी से माप कर हमें यहाँ पर पानी लेना है। अब इसको हम यहाँ पर चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे, यानी कि पानी को यहाँ पर हमें उबाल लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने पानी को उबाल लिया है। अब यहाँ पर सूजी भी तब तक हमारी अच्छे से यहाँ फूल चुकी है। देखिए इसने सारा दूध अच्छे से सोख लिया है और ये हमारी तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैंने बाकी की तैयारियाँ भी कर ली है। एक कटोरी भरकर घी लिया है, काजू बादाम थोड़े से किशमिश को पानी में भिगो कर रख दिया है और थोड़ा सा दूध में यहाँ पर केसर के धागे को डाल के रख दिया है, जिससे कि कलर अच्छा आएगा। अब कर लेते हैं गैस की फ्लेम ऑन और इस पर हम रख लेते हैं कढ़ाई। गैस की फ्लेम को हमें यहाँ पर लो रखना है और घी डालते सबसे पहले। थोड़ा सा घी हम इसमें से बचा लेंगे, ज़रूरत पड़ी तो हम घी को बाद में डाल लेंगे। जैसे ही हमारा घी यहाँ पर मेल्ट होगा इसमें हम डाल देते हैं सूजी जो हमने भिगो कर रखी थी। और यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो रखते हुए सूजी को हमें घी में धीरे धीरे मिलाते रहना है। शुरू में आपको लग रहा होगा यहाँ पर कि सूजी आज चिपक रही है, लेकिन ये चिपकेगी नहीं। इसे हमें लगातार चलाते रहना है। ये थोड़ी सी देर में ही देखिए घी को अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगी। एक मिनट लगा और अच्छे से इसने घी को सोख लिया। और हमें इस तरह से पलटे की सहायता से इसको तोड़ते रहना। अगर इसमें कोई भी गुठली या लम्स पड़ रहे हैं तो थोड़ी ही देर में देखिए यहाँ पर जैसे ये घी छोड़ देगा, इसमें हम डालेंगे दो चम्मच के करीब यहाँ पर बेसन। बेसन से इसमें हलवे में जो टेस्ट आएगा बहुत ही अच्छा आएगा। और हमें यहाँ पर गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई करते हुए लगातार इसको चलाते हुए भून लेना जब तक कि कलर इसका चेंज ना हो जाए। दिखाई दे रहा है यहाँ पर तीन चार मिनट में इसका कलर चेंज हो गया। अब इसमें हम डाल देते हैं जो हमने चाशनी बना के रखी थी पानी और चीनी की, वो इसमें थोड़ी थोड़ी करके डाल देते हैं। और इसमें हम यहाँ पर देखिए सारी चाशनी बाद में मैंने पूरी डाल दी है और इसको हम अच्छे से कर देंगे मिक्स।
अब यहाँ पर जैसे ही हमने पानी को इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया है, इसको हम 30 सेकेंड के लिए यहाँ पर ढक करके पकाएंगे, जिससे हमारी सूजी जो है अच्छे से यहाँ फूल जाएगी। और इसको मैंने 30 सेकेंड के लिए यहाँ पर ढक दिया है। अब 30 सेकंड के बाद चेक करते हैं जो हलवा है हमारा बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार हुआ है। यहाँ पर देखिए सूजी कितने अच्छे से फूल गई है, इसने जो पानी था सारा सोख लिया है। अब इसमें हम डाल देते हैं केसर वाला दूध। इसकी जगह पे आप यहाँ पर इलायची का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आपके पास केसर नहीं है तो। केसर इसलिए डाला, इससे खुशबू भी अच्छी आती है और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता है हलवे का। और इसको डालने के बाद यहाँ पर कर दिया मिक्स। अब डाल देते हैं हम इसमें जो घी हमारा बचा हुआ था दो चम्मच के करीब, वो इसमें डाल देते हैं। अगर आपको कमी लगे तो आप तभी डालना, वरना तो नहीं भी डालेंगे तब भी हमारा जो हलवा है परफेक्ट बनेगा। अब इसमें डाल देते हैं किशमिश, काजू, बादाम। किशमिश जो हमने पानी में भिगो के रखे थे पहले, उसका यही फ़ायदा है कि बहुत ही अच्छे से फूल गए हैं और ऐसे हलवे में डाल देंगे तो वो और भी बढ़िया से फूल जाएंगे। और एक मिनट के बाद ही यहाँ पर देखिए जो हलवा हमारा परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है। हलवे ने दिखाई दे रहा है ना साइड से कितना घी छोड़ दिया है और इतना बढ़िया बनकर तैयार होगा। जो दूध डाला है उसका टेस्ट तो इसमें बहुत ही अलग आएगा। और इस तरह से आप एक बार सूजी का हलवा बनाकर ज़रूर देखिए। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आए तो लाइक शेयर एंड कमेंट कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और एक बार आप मेरे कहने से इस तरह से हलवा ज़रूर बना कर देखना। देखिए साइड से दिखाई दे रहा ना घी कितना सारा रिलीज़ किया है हलवे ने, और इसका मतलब हमारा यहाँ पर हलवा एकदम से परफेक्ट बनकर तैयार हुआ है।
Thank you, bye and take care.